हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Electricity Department यानी बिजली विभाग की तरफ से आ चुकी साल 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के Notification और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी लोग आने वाली 30 अप्रैल 2024 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों, Electricity Department की इस वैकेंसी के अंदर आपको काफ़ी सारी नंबर ऑफ वैकेंसी और काफ़ी सारी अलग-अलग तरह की पोस्टें मिलेंगी, लेकिन कुछ पोस्टों के नाम यहाँ पर ऐड किए गए, बाकी पोस्टों के नाम आपको Notification में देखने को मिलेंगे। जैसे एग्जांपल के लिए आपको इस वैकेंसी के अंदर असिस्टेंट की पोस्ट मिल जाती है, जेई यानी जूनियर इंजीनियर की पोस्ट मिल जाती है, महिलाओं के लिए स्टाफ नर्स की पोस्ट मिल जाती है, फार्मेसी वाले कैंडिडेट्स के लिए फार्मासिस्ट की वैकेंसी मिल जाती है, अलग-अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन बैकग्राउंड वाले कैंडिडेट के लिए अलग-अलग तरह की पोस्ट वैकेंसी यहाँ पे अवेलेबल है। आवेदन कैसे करना है, कहाँ से आपको Notification मिलेगा, इसके बारे में आपको इस वीडियो में आगे जानकारी मिलेगी। कम से कम अगर आप लोग 10th पास हैं, आईटीआई, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन, तो आप सभी अलग-अलग पोस्ट वैकेंसी के लिए आवेदन कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिल जाती है। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आते हैं, इन वैकेंसीज़ के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट इन पदों पर आवेदन कर सकते हैं। हम बात करते हैं वेतन के बारे में। वेतन आपको अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये तक मिलेगा, जो कि स्टार्टिंग का पच्चीस हज़ार तक होने वाला है। इन हैंड में यही सैलरी आपको अट्ठाईस हज़ार रुपये तक स्टार्टिंग की देखने को मिलेगी। कैसे क्या रहेगा सारी जानकारी आपको Notification में देंगे। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको आपके काम की लगे तो इस वीडियो को अभी कभी एक लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल Notification को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। आइए चलते हैं आज के अपने main topic official website plus Notification पर। दोस्तों, आपको आवेदन करने का, Notification डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दे दिया गया है। क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। इसके अलावा गूगल पे जाएंगे और टाइप करेंगे Nokari Khabar डॉट कॉम, आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी। देखिए, सबसे पहले हम पोस्ट नेम के बारे में बात करते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत सारी हैं, इसके बारे में Notification बताएंगे। आपको यहाँ पर पॉली केमिस्ट की पोस्ट मिलती है। सेकंड नंबर पर आपको जेई यानी जूनियर इंजीनियर की पोस्टें मिलती हैं। इसके बाद आपको प्लांट असिस्टेंट की पोस्टें मिलती हैं। Then आपको फार्मासिस्ट की वैकेंसी है और आखिरी में आपको स्टाफ नर्स के पदों पर भी कुछ भर्तियां देखने को मिलेंगी।
18 से लेकर के 40 साल का कोई भी कैंडिडेट इन पदों पर आसानी से आवेदन कर सकता है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जनरल ओबीसी कैटेगरी को 1200 और एससी एसटी पीएच और बाकी बचे हुए सभी कैंडिडेट को ओनली 600 रुपीज़ पे करना होगा एप्लीकेशन फ़ी के रूप में। इसके बाद कौन से डिपार्टमेंट से वैकेंसी है, power generating company limited MPPGCL की तरफ से आपको रिक्रूटमेंट के Notification देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कौन-कौन से राज्यों से आवेदन करेंगे। वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर ऑलमोस्ट भारत के किसी भी राज्य से आप लोग आवेदन कर सकते हैं। बस यहाँ पर एक छोटा सा फर्क रहेगा, अगर आप किसी रिजर्व कैंडिडेट में आते हैं, कैटेगरी में आते हैं, जैसे S C S T O B C, तो आपको छूट यहाँ पर रिलैक्सेशन जो मिलता है, बेनिफिट मिलता है, वो नहीं मिलेगा। बाकी आप लोग आवेदन कर सकते हैं। यहाँ से आप स्क्रॉल करेंगे, नीचे आएंगे, थोड़ा बेसिक सैलरी के बारे में आपको जानकारी देते हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये से लेकर अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ की सैलरी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके बाद है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जो कि है 10th 12th ITI diploma graduation. यहाँ पर सभी पोस्टों के लिए सभी क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए होगा। पर्टिकुलर किसी एक पोस्ट के लिए अलग क्वालिफिकेशन है तो दूसरी पोस्ट के लिए अलग है। जैसे अगर आप स्टाफ नर्स की पोस्ट पर आवेदन करेंगे तो उसका क्वालिफिकेशन अलग है और फार्मासिस्ट का क्वालिफिकेशन अलग है, असिस्टेंट का क्वालिफिकेशन अलग है, तो बाकी बची पोस्टों का क्वालिफिकेशन अलग आपको देखने को मिलेगा। How to apply, कैसे आवेदन करेंगे उसकी जानकारी है। इसके बाद हम बात करते हैं सिलेक्शन के बारे में। देखिए सिलेक्शन कैसे होगा। पहले तो आपको सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना होगा, इसको रिटन टेस्ट कहते हैं। 100 मार्क का 100 एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा। इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सेकंड स्टेप आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का होगा और आखिरी में आपका मेडिकल एग्जाम भी होना है। इसके बाद हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो आवेदन 2 अप्रैल 2024 से ऑलरेडी फिल होना शुरू हो चुके हैं और इसकी आखिरी डेट है 30 अप्रैल 2024 की, यानी कि आपके पास अभी भी काफ़ी समय है आवेदन करने के लिए। आप लोग अच्छे से Notification को रीड करें और अगर आप एलिजिबल और इंटरेस्टेड होते हैं तो उसके बाद ही आपको आवेदन करना है। आवेदन कैसे करेंगे उसके लिए आपको यहाँ पर सारे के सारे इंपॉर्टेंट लिंक प्रोवाइड करवाए गए हैं। अप्लाई का लिंक है, Notification का लिंक है, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। एक बार हम Notification को डाउनलोड करते हैं। यहाँ पे आपको डाउनलोड फुल Notification की बटन मिलेगी, एक बार आपको इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही डाउनलोड की बटन आएगी और ये डाउनलोड होके आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। अभी आप लोग यहाँ पर सबसे पहले Notification की डेट को देख सकते हैं, जो कि है 9/3/2024 यानी 9 मार्च की। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि पावर जनरेटिंग कंपनी लिमिटेड में विभिन्न संवर्गों के पदों पर सीधी भर्ती के लिए Notification आए हुए हैं। यहाँ से अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा पोस्टें आपको देखने को मिलेंगी। यूआर यानी जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी।
सी से लेकर ईडब्ल्यूएस तक के कैटेगरी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। और यहाँ पे सभी पोस्टें हैं, लेकिन सभी का नाम हिंदी में है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे पॉली रसायन और इसके बाद कनिष्ठ अभियंता जिसको आप जेई बोलते हैं, अलग-अलग यहाँ पे ब्रांचेस हैं जेई की, उसको आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको औषधि संयोजक यानी फार्मासिस्ट की पोस्टें मिलती हैं और स्टाफ नर्स की पोस्टें मिलती हैं। टोटल अगर काउंट करेंगे 191 पोस्ट हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी। और इसके बाद कुछ पोस्टें ऐसी हैं जिनके लिए केवल मेल यानी पुरुष उम्मीदवार ही आवेदन कर सकते हैं और उस पोस्ट का कोड है 006 और 007 जो कि जेई की पोस्ट है। इसके बाद यहाँ से और नीचे आते हैं, आपको बहुत सारी जानकारी Notification में मिलेंगी। टोटल 39 यानी 39 पोस्ट का पेजेस का ये Notification है। इसके अंदर आपको आयु सीमा, योग्यता, आरक्षण, लागू वेतन और नियमों के बारे में जानकारी मिलेगी। पहले हम चयन प्रक्रिया के बारे में बात करते हैं तो आपका सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होना है जो कि 100 नंबर का रहेगा और एक अंक आपको मिलेंगे। इसके बाद अगर आप नीचे आते हैं तो कंप्यूटर आधारित परीक्षा कहाँ होगी, मध्य प्रदेश के यहाँ पे एमपी के राज्य के शहरों में आयोजित होगी। उसके बारे में आपको आगे बताया जाएगा। जब आप लोग आवेदन करेंगे तो आपको कुछ सेंटर मिलेंगे, आपको सेंटर सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ से आप नीचे आते हैं तो आपको और भी कई तरह की जानकारी मिलेंगी, जिसके अंदर मुख्य रूप से कैसे आवेदन करें, कौन-कौन आवेदन कर सकता है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं तो 2/4/2024 यानी 2 अप्रैल से लेकर के 30 अप्रैल 2024 तक आप आवेदन करेंगे। इसके बाद यहाँ पर महत्वपूर्ण चीज़ें बताई गई हैं जिसको आप कहते हैं जर्नल इन्फॉर्मेशन, इसको भी देखना है। और ये सब देखने के बाद आपको यहाँ पर मुख्य चीज़ें देखनी है शैक्षिक योग्यता की। शैक्षणिक योग्यता के अंदर पोस्ट नेम है, पोस्ट का कोड है, शायद आवेदन करते टाइम ये मांगा जाएगा और इसके सामने आपकी योग्यता लिखी गई है। तो यहाँ पर सभी पोस्टों के सामने योग्यता है, इसको आपको एक बार ज़रूर से चेक करना है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, सारी सारी पोस्टें यहाँ पर दी गई हैं और उनके सामने योग्यता भी दी गई है। योग्यता देखना जरूरी है, उसके बाद ही आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से नीचे आ जाएंगे, आपको यहाँ पर स्टाफ नर्स की पोस्टें देखने को मिलती हैं, आपको फार्मासिस्ट की पोस्टें देखने को मिलती हैं। सभी के लिए जो कम से कम उम्र है वो 18 साल है, एक पोस्ट को छोड़ के पहली पोस्ट की उम्र कम से कम 21 साल है और अधिक से अधिक अगर उम्र की बात करें तो नॉर्मल कंडीशन में 40 साल और छूट के साल साथ में 45 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। बाकी की जानकारी के लिए आपको Notification डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दिया गया है। आप गूगल पे जाके भी टाइप कर सकते हैं Nokari Khabar डॉट कॉम, आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको आपके काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और आगे आने वाली फॉर्म भरने की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल Notification को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा।